यहीं से
जी, शुरुआत यहीं से करेंगे सर। और सर, चूँकि विषय हमारा युद्ध के विरुद्ध है और साहिर जी ने लिखा था कि जंग क्या मसलों का हल कर देगी, जंग तो खुद ही एक मसला है। तो जो इस समय स्थिति बनी हुई है, चाहे हम मिडिल ईस्ट में देख रहे हैं, चाहे वो रूस यूक्रेन का युद्ध हो, तो आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, ऐसा है कि साहित्य अपने स्वभाव में जो है वो मनुष्य धर्मी होता है, और जो चीज़ मनुष्य धर्मी होगा होगी आ, अनिवार्य रूप से वह उसको युद्ध विरोधी होना ही है। साहित्य में आपको अगर पीछे परंपरा में जाएंगे तो हिंदी में आपको ऐसा साहित्य भी मिलेगा जो युद्ध केंद्रित साहित्य है। आदिकाल में अगर आप जाएंगे तो रासो की एक परंपरा है जहाँ पर युद्ध की कविताएं हैं, महिमा मंडन है उसका। बाद के दिनों में आप आएंगे तो ऐसा भी मिलेगा कि युद्ध का वर्णन है कविताओं में, लेकिन युद्ध का प्रत्याख्यान करते हुए है, मनुष्यता के पक्ष में कविताएं लिखी गई बाद में। और अगर आप समकालीन हिंदी कविता में आएंगे, बल्कि मोटे तौर पर पिछले 60-65 वर्ष की कविता में अगर हिंदी के आप आएंगे तो आप पाएंगे कि हिंदी के आ, शायद ही किसी कवि ने युद्ध के पक्ष में कोई कविता लिखी हो, अनिवार्य रूप से युद्ध के विरुद्ध कविता लिखी गई है। और यह याद रखिए कि कोई भी युद्ध हो, आ, वो स्त्रियों के, बच्चों के तो अनिवार्य रूप से विरुद्ध होता है, अनिवार्य रूप से विरुद्ध होता है, और वो उसमें कष्ट में पड़ते ही पड़ते हैं। और कुल मिलाकर जैसा मैंने शुरू में कहा कि वो मनुष्यता विरोधी होता है, तो साहित्य को तो हमेशा युद्ध के विरुद्ध ही होना होता है।
दिनकर जी ने लिखा था सर कि कि युद्ध किस लिए, कि राज्य और सुखी हो, मान्य हो और प्रजाएं मिले इन्हें, ये और अधिक अभिमानी हो। लेकिन आज के समय में युद्ध की आवश्यकता क्या, युद्ध क्यों?
दिनकर जी जब ये कह रहे थे तो दिनकर जी युद्ध पर एक तरह से उसका प्रत्याख्यान कर रहे थे, वो युद्ध का समर्थन नहीं कर रहे थे। वो बता रहे थे कि ऐसा होने पर जो जो राजाओं की अपनी सामंती मानसिकता थी और बाद में साम्राज्यवादियों की जो साम्राज्यवादी मानसिकता है उसका विकास होता है। युद्ध जब भी होता है वह अतिरिक्त शक्ति पाने के लिए होता है, वह शेष लोगों पर अधिकार पाने के लिए होता है। जबकि हम एक लोकतांत्रिक विश्व में रहना चाहते हैं, लोकतांत्रिक विश्व में हैं जहां पर सबको सबके लिए स्पेस गढ़ना चाहिए, सबके लिए अवकाश गढ़ना चाहिए, न कि दूसरे का स्पेस हड़प जाना चाहिए। इसलिए साहित्य को युद्ध का विरोध करना ही चाहिए, हमेशा करना चाहिए।
कुछ कविताएं आपकी हम सुनना चाहेंगे।
जरूर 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 जरूर। यहाँ बहुत सारे युवा बैठे हैं, इसलिए प्रेम कविता से शुरुआत करता हूँ। जब आप लोगों जो युवा हैं उनकी उम्र में जब मैं था <laughs> तब जो कविताएं लिखी थी, <clears throat> चुटकी भर में। बहुत आसान है किसी दिन चुपचाप उठकर तुम मेरे होने से बहुत दूर चली जाओ।
संभव है जाने से पहले मेरे प्यार को दुलराओ, यह भी संभव है कि चौखट से तुम्हारे पांव टकरा जाएं और गिर पड़े स्मृतियों की गठरी। चौखट के सिरहाने छिटकी बिखरी स्मृतियां बटोरो न बटोरो, चलती जाएंगी वे तुम्हारे तलुओं से सटी लिपटी, तुम्हारी यात्रा में साथ होंगी स्मृतियां, तुम्हारी थकावट बांटती हुई।
क्या बात है, खूबसूरत, वाह, खूबसूरत,
जहां भी करोगी विश्राम बैठकर वहीं तो जहां भी करोगी विश्राम बैठकर वहीं आसपास तुम्हारे सपनों की धूप में मैं भी मिलूंगा। यह कैसे हो तुम रहो मैं नहीं, तुम्हारा कहीं भी होना मेरे साथ होना है, मेरा कहीं भी होना तुम्हारे साथ होना है।
आहा, तुम्हारे साथ होना है,
तुम कहीं भी जाओ, कितना भी बचकर जाओ, चुटकी भर चला ही जाऊंगा तुम्हारे साथ, चुटकी भर चला ही जाऊंगा तुम्हारे साथ। और चूंकि प्रेम कविताओं का ही मसला है तो एक और प्रेम कविता सुनाता हूँ, फिर उसके बाद आपको और कुछ सुनाता हूँ। एक आ, इसमें हमने पहले इसको निकाला नहीं, पहले ये <laughs> ये नहीं था कि आ, एक मिनट बस, एक सेकंड, एक दरअसल कई बार क्या होता है ना, हमने सोचा था कि आ, एक दूसरी कविता सुनाता हूँ और फिर प्रेम कविता सुनाऊंगा। ये कविता सुनिए आप लोग, सब युवा हैं, आप लोगों को ही एक तरह से ये समर्पित कविता है आप लोगों के लिए, हम्म, आप लोगों जैसी है। आज मिलेंगे, तुम मिलोगे तो कहाँ से शुरू होगी हमारी बातचीत? सूरजकुंड सिटी हाल्ट की हलचल भरी शामों से या किसी उदास दोपहरी से, जब बत्तीस बटे तीन बहस कार्यालय में हम बिना दूध की चाय पीते हुए, क्रांतियों के धवल धूसर पक्षों पर बात करते हुए नहीं पहुंच पाते थे किसी नतीजे पर, और दिल डूब जाता था थोड़ा और हमारा। बरसों बीत गए, अब मैं शराब नहीं पीता, वह चढ़ती ही नहीं मेरी चेतना पर, कभी मदिर ही नहीं हुए मेरे नयन, मेरी जिह्वा कभी आई ही नहीं नशे में, लेकिन तुम्हारे साथ पीऊंगा भोर होने तक, जल की तरह नहीं बिल्कुल शराब की तरह। शायद पहली बार नशे को हो जाए मुझसे दोस्ती, शायद वही सेतु बन जाए हम दोनों के बीच।
क्या बात है,
वैसे पता नहीं अब तुम पीते हो या नहीं, जाने कैसा रहता है तुम्हारा स्वास्थ्य, शहर में बचे पुराने मित्रों से कभी मिलते हो या नहीं, कहीं फिर कोई गलतफहमी ना हो जाए इसलिए रहना चाहता हूँ चौकन्ना।
जानता हूँ तुमने अपने ऊपर हावी न होने दिया होगा उम्र को, फिर भी वह पुतलियों से झांकती तो होगी गाहे बगाहे। आईना दोस्त नहीं होता हरदम, कई बार तो विकल कर देता है मन मस्तिष्क को किसी शत्रु की तरह, कई बार व्याधियों की जड़ भी बन जाता है आईना। कई बार व्याधियों की जड़ भी बन जाता है आईना। जब भी याद करता हूँ अपना अतीत, एक भीड़ सी दिखती है पर चेहरे साफ नहीं दिखते। अधिकतर के चेहरों पर धुंध सी दिखती है, बहुत थोड़े से चेहरे दिखते हैं साफ साफ, उनमें सबसे आगे चमकती हैं तुम्हारी आंखें। उन दिनों कहाँ पता था एक दिन ऐसा भी आएगा जब हम मिलने की आतुरता के बाद भी मिल न सकेंगे, या, या यह आतुरता भी रह जाएगी एक तरफा। उम्मीद है अब भी वही चमक होगी तुम्हारी आंखों में, बातों में वही गंभीर दार्शनिक भाव, कहीं किसी प्रकार का कोई हल्कापन नहीं होगा। अब भी कोई नई किताब जरूर होगी तुम्हारे हाथों में, किसी नाटक का कोई सपना पुतलियों की कोर में अटका होगा। तो चले आओ मन की सूख चुकी कई नदियों को लांघते, आज चले ही आओ। हम देर तक बैठेंगे रेलवे लाइन के किनारे के किसी उजाड़ छप्पर के बाहर, याद करेंगे कट चाय और नेवी कट वाले दिनों को, एक दूसरे के प्रौढ़ हो चुके चेहरों में ढूंढेंगे अतीत की कोई आभा। तो आओ आज मिलेंगे, तो आओ आज मिलेंगे।
सुंदर सुंदर तालियां हो जाएं। सर, मेरा इस बीच में एक प्रश्न भी है कि ये जो युद्ध करने वाले हैं, इनका हृदय कवियों की तरह क्यों नहीं होता है?
अगर लोगों का हृदय कवियों की तरह हो जाए तो दुनिया को अलग से सुंदर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दुनिया स्वतः सुंदर हो जाएगी, स्वतः सुंदर हो जाएगी।
सुंदर।
इसीलिए ये कविता की महफिलें हैं, इसीलिए हम और आप यहाँ इकट्ठा हैं कि जो युवा साथी यहाँ बैठे हैं, जितनी दूर तक यह आवाज़ जाती है, कविता की आवाज़ पहुँचे, लोगों का की कैथार्सिस हो, लोगों का विरेचन हो, लोगों का मन बदले, मस्तिष्क बदले और लोग मनुष्यता के पक्ष में खड़े हों। गांधी जी जिसे कहते थे कि जब भी कोई बात करो, जब भी कोई निर्णय लो, तो अंतिम आदमी के बारे में सोचो कि वह अंतिम आदमी इससे लाभान्वित होगा कि नहीं होगा। तो मैं चाहता हूं कि कविताएं सुनकर लोग गांधी जी के उस विचार से जुड़ें और अंतिम आदमी के बारे में सोचें जो किसी को दिखाई नहीं देता है, सामान्यतः जो दिखाई नहीं देता है।
बहुत सुंदर।
तो और आ, एक कविता जो मुझे लगता है कि युवाओं को ज़रूर सुनाना चाहिए मुझे, और ये मैं कविता मेरी पहचान के साथ जुड़ी कविता है, सोन चिरई। सोन चिरई एक सोहर पर केंद्रित है कविता। सोहर जानते हैं आप लोग? हाँ जानते होंगे। आ, पुत्र पैदा होने पर जो शुभ गीत गाया जाता है उस पर केंद्रित है ये। केंद्रित मतलब मूल एक तरह से कह सकते हैं प्रेरणा वहीं से ली गई है, वहीं से प्रेरणा ली गई है।
सर माइक माइक।
सोन चिरई बहुत पुरानी कथा है। एक भरे पूरे घर में एक लड़की थी सोन चिरई। वह हंसती थी तो धूप होती थी, फूल खिलते थे, वह चलती थी तो बसंती हवा चलती थी। जिधर निकल जाए लोगों की पलकें बिछ जाती थीं, और जैसा कि हर किस्से में होता है, उसका विवाह भी एक राजकुमार से हुआ। राजकुमार उस पर जान लुटाता था, उसके होंठ उसकी तारीफ में खुलते, उसकी जिह्वा उसके प्रेम के सिवा और सारे स्वाद भूल गई थी। उसकी आंखों में नींद और दिल में करार न था, और ऐसे ही दो चार वर्ष बीत गए, सोन चिरई की गोद न भरी। और ऐसे ही दो चार वर्ष बीत गए, सोन चिरई की गोद न भरी। ननद को भतीजा, सास को कुल का दिया, पति को पुरुषत्व का पुरस्कार न मिला। ननद कहने लगी वज्रवासिन, सास कहने लगी बांझ, और जो रात दिन समाया रहा उसमें सांसों की तरह, उसने कहा तुम्हारी स्वर्ण देह किस काम की, अच्छा हो तुम यह गृह छोड़ दो, तुम्हारी परछाई ठीक नहीं होगी हमारे कुल के लिए। सोन चिरई बहुत रोई, मिन्नतें की, पर किसी ने न सुनी। आंसुओं बीच एक स्त्री घर के बाद भटकने लगी ब्रह्मांड में। उसे जंगल मिला, जंगल में बाघिन मिली। उसने उसे अपना दुख सुनाया और निवेदन किया कि वह उसे खा ले। बाघिन ने कहा वहीं लौट जाओ जहां से आई हो, मैं तुझे न खाऊंगी वरना मैं भी बांझ हो जाऊंगी। सोन चिरई क्या करती, वहां से सांप की बांबी के पास पहुंची, बांबी से नागिन निकली। नागिन ने उसका दुख सुना, फिर कहा वहीं लौट जाओ जहां से आई हो, जो मैं तुझे काट खाऊंगी तो बांझ हो जाऊंगी। सोन चिरई बहुत उदास हुई, फिर क्या करती, गिरते पड़ते माँ के दरवाजे पहुंची। माँ ने धधा कर हालचाल पूछा, कौन सी विपत्ति में दुलारी बिटिया ऐसे घर आई है। बेटी ने अपना दुख सुनाया और चिरौरी की कि थोड़ी सी जगह दे दो माँ रहने के लिए। माँ ने कहा विवाह के बाद बेटी को नैहर में नहीं रहना चाहिए, नैहर माने मायका, बेटी को नैहर में नहीं रहना चाहिए। लोग बाग क्या कहेंगे, वहीं लौट जाओ जहां से आई हो। और सुनो, बुरा न मानना बेटी, जो तुम्हारी परछाई पड़ेगी तो मेरी बहू बांझ हो जाएगी। यह कहकर माँ ने अपना दरवाजा बंद कर लिया।
और सुनो, बुरा न मानना बेटी, जो तुम्हारी परछाई पड़ेगी तो मेरी बहू बांझ हो जाएगी। यह कहकर माँ ने अपना दरवाजा बंद कर लिया। अब सोन चिरई क्या करती? उसने धरती से निवेदन किया, अब तुम ही शरण दो माँ, दुख सहा नहीं जाता, इन कदमों से चला नहीं जाता। जो लोग पलकों पर लिए चलते थे मुझे, उनके उसारे में भी जगह न बची मेरे लिए। अब कहाँ जाऊँ तुम्हारी गोद के सिवा? धरती ने कहा, तुम्हारा दुख बड़ा है। धरती ने कहा, तुम्हारा दुख बड़ा है, लेकिन मैं क्या करूँ? जहाँ से आई हो वहीं लौट जाओ। जो मैं तुमको अपनी गोद में रख लूँगी तो ऊसर हो जाऊँगी। और मित्रों, इसके आगे जो हुआ वह किसी किस्से में नहीं है। हुआ यह कि सब ओर से निराश सोन चिरई बैठ गई एक नदी के किनारे। एक दिन गुजरा, दो दिन गुजरा, तीसरे दिन तीसरे पहर एक सजीला युवक प्यास से बेहाल नदी तट पर आ मिला। उसने सोन चिरई को देखा, सोन चिरई को देख पल भर के लिए वह सब कुछ भूल गया। उसने विह्वल हो नरम स्वर में सोन चिरई से दुख का कारण पूछा और सब कुछ जान लेने पर अपने साथ चलने का निवेदन किया। सोन चिरई पलछिन हिचकी, फिर उसके साथ साथ होली और पूरी उम्र जीकर जब वह मरी तो आंसुओं से जार जार उसके आठ बेटों ने उसकी अर्थी को कंधा दिया। सोन चिरई आठ बेटों की माँ थी। सोन चिरई आठ बेटों की माँ थी। वह स्त्री थी और स्त्रियाँ कभी बांझ नहीं होती। वे रचती हैं, वे रचती हैं तभी हम आप होते हैं, तभी दुनिया होती है। रचने का साहस पुरुष में नहीं होता, वे होती हैं तभी पुरुष पुरुष होते हैं। धन्यवाद।
जोरदार तालियाँ हो जाएँ जितेंद्र जी के लिए एक बार फिर से। और अब स्वागत कीजिए सुपरिचित कवि आशुतोष दुबे जी का, जिनका जन्म 23 सितंबर उन्नीस को इंदौर में हुआ। अपने, आपने पत्रकारिता और जनसंचार में स्नातक और अंग्रेजी साहित्य में पीएचडी की आपने उपाधि हासिल की है। आपके कवि, कई कविता संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं, जिनमें असंभव सारांश, संयोगवश, विदा लेना बाकी रहे और सिर्फ वसंत नहीं शामिल है। आपकी कविताओं के अनुवाद भारतीय भाषाओं के अलावा अंग्रेजी और जर्मन में भी हुए हैं। अनुवाद और आलोचना में भी आपकी गहरी रुचि है। आपको रजा पुरस्कार, केदार सम्मान, अखिल भारतीय माखनलाल चतुर्वेदी पुरस्कार, वागीश्वरी पुरस्कार और स्पंदन कृति सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है। सर, अब चूँकि हमारा विषय जो है वो युद्ध के विरुद्ध है, प्रश्न ये है कि आज अगर आप युद्ध के विरुद्ध हैं तो भी दिक्कत है, युद्ध के साथ हैं तो भी दिक्कत है। भारत एकमात्र ऐसा देश है इस समय जो तटस्थ है, चुनौती हालाँकि उसके सामने भी है, तो आप साथ हैं, आप नहीं रहते तो भी दिक्कत, रहते हैं तो भी परेशानी।
युद्ध तो चीज़ ही ऐसी है कि जो आपको अंततः किसी पक्षधरता की ओर इस रूप में ढकेलता है कि आप इधर या उधर हो जाएं और इस तरह से आ, आप युद्ध के पक्ष में हो जाएं। और ये जैसा कि कहा गया है, युद्ध कितनी भी जायज़, कितनी भी इसके लिए आप, जैसे महाभारत का उदाहरण हमारे सामने है। महाभारत का युद्ध एक तरह से न्याय और नीति का युद्ध था देखा जाए तो, लेकिन उसके बाद उसके अंत में जो शोक था, जो विलाप था, जो ध्वंस था, उसको हमारे सामने धर्मवीर भारती ने अंधा युग में रखा। एक कवि की निगाह वहीं जाती है, वो सेलिब्रेशन पे नहीं जाता, वो परिणाम पे नहीं जाता, वो इस बात पर नहीं जाता कि राज्याभिषेक किसका हुआ या क्या, किस तरह से उसका उत्सव मनाया गया, जीत किसकी हुई। अंततः वो उसके पास जाता है जो सबसे ज़्यादा पीड़ित है, जो सबसे ज़्यादा अकेला हुआ है उस युद्ध के कारणों के परिणाम स्वरूप। तो ये एक मुश्किल कश्मकश है और कभी-कभार ये होता है कि आपको कहीं ना कहीं होना पड़ता है, लेकिन अंततः जो मनुष्यता के विरुद्ध उसके दुष्परिणाम हैं, एक कवि अंततः वहाँ जाता है, तमाम कारणों के बावजूद, तमाम कारणों के पार और तमाम कारणों के परे।
सर, आपकी रचनाएं सुनने को आतुर हैं।
चूँकि युद्ध की बात चल रही है और युद्ध के विरुद्ध कविता तो हमेशा युद्ध के विरुद्ध एक प्रस्ताव की तरह है। कविता के मूल में ही करुणा है, <clears throat> कंपैशन है, दूसरे के लिए सहानुभूति है, दूसरे के लिए सोचना है, सदाशयता है। अगर दूसरे को समझने की कोशिश नहीं है तो कविता भी नहीं है। एक कविता का अनुवाद मैंने किया था जो एक अंग्रेजी कविता है, ऑस्कर हान ने लिखी है। मैं उससे शुरुआत करता हूँ और उस कविता का शीर्षक है एक अनजान सिपाही की कब्र पर। कितनी खुशी से आदमी जाते हैं जंग पर, कितने जोश से साफ करते और भरते हैं अपनी बंदूकें, कितने उत्साह से गाते हैं तराने जंग के, कितनी तड़प से घुसते हैं खंदकों में, कितनी बेचैनी से सुनते हैं धमाके बमों के, कितनी जिद से सनसनाती हैं गोलियां हवा में।
कितने धीमे से बहता है उनके माथे से लहू, कितने ताज्जुब से देखती हैं उनकी आँखें शून्य को, कितनी अकड़ी हुई पड़ी रहती हैं उनकी लाशें कीचड़ में, कितनी फुर्ती से उन्हें फेंका जाता है कब्र में, कितनी जल्दी से उन्हें भुलाया जाता है हमेशा के लिए।
बहुत सुंदर।
तो ये कविता से मैंने शुरुआत इसीलिए की क्योंकि आज की जो ये विषय है आपका युद्ध के विरुद्ध, एक कविता इस परिदृश्य को सामने लाती है। वो जो उन्माद है, जोश है, जुनून है, और उन्माद हमेशा रचा जाता है, उसे बनाया जाता है, उसमें लोगों को बहा लिया जाता है, और उसके बाद अंततः एक सामान्य व्यक्ति, एक सामान्य सिपाही की नियति क्या है, वो इस कविता में मैंने इसीलिए कहा कि एक कवि की दृष्टि हमेशा इस तरफ रहेगी। इसी तरह से एक, चूँकि ये युद्ध के विरुद्ध है, मैं एक और कविता आपको सुनाता हूँ, परिणाम। छोटी सी कविता है। जिससे लड़े जिससे लड़े उसे हरा दिया, जिससे लड़े उसे हरा दिया, लेकिन इसके लिए उसके जैसा ही बनना पड़ा,
से हरा दिया। बहुत सुंदर।
उसके वैसा होने के खिलाफ ही लड़ाई थी।
हाँ हाँ, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत ही सुंदर।
अभी अभी हमने अभी हम बहुत सारे टेलीविज़न पे और तमाम माध्यमों में, दृश्य माध्यमों में, समाचार माध्यमों में हम बहुत सारी लड़ाइयों के दृश्य देख रहे हैं और बहुत सारी तबाही के दृश्य भी देख रहे हैं। बहुत सारा विध्वंस हमारे सामने है। ऐसा ही एक दृश्य मैंने एक तस्वीर में देखा था और उस पर मैंने एक कविता लिखी थी जिसका शीर्षक है तीसरी तस्वीर। ये एक जगह की दो तस्वीरें हैं। ये एक जगह की दो तस्वीरें हैं।
दो तस्वीरें।
पहली कुछ दूर से ली गई है, इसमें एक ध्वस्त शहर का मलबा है, सारे घर तबाह, सारी छतें गायब, सारी दीवारें टूटी हुई। यह एक विराट खंडहर की तस्वीर है।
दूसरी कुछ पास से ली गई है। दूसरी तस्वीर कुछ पास से ली गई है। इसमें हम ध्वंस के कुछ और करीब आते हैं। टूटी हुई छत वाली एक तबाह चार दीवारी में सिमटी सहमी सी दो आकृतियाँ दिखाई पड़ती हैं, जो एकांत के ऐश्वर्य लोक में नहीं, एक भरे पूरे स्पंदित नगर के उजाड़ में अपने बच जाने पर हैरान और खौफजदा नजर आती हैं। ये मनु नहीं है जो भीगे नयनों से प्रलय प्रवाह देख रहे हैं।
सुंदर,
ये मानुष हैं जो इस उजाड़ में अमानुषों के विरुद्ध फिर एक घर बनाएंगे। इन तस्वीरों में एक नए शहर के पहले घर की तस्वीर भी देखी जानी चाहिए।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
एक कविता मैं आपको सुनाता हूं अब घर की तरफ आते हुए, देश की तरफ आते हुए। इसका शीर्षक है चौथा शेर। सारनाथ के अशोक स्तंभ में चार शेर हैं। सारनाथ के अशोक स्तंभ में चार शेर हैं जो किसी भी तरफ से देखने पर तीन ही दिखाई देते हैं। चौथा शेर यकीनन एक मायूस शेर होगा, भग्न हृदय और अवसादग्रस्त। इतने इतने बरसों में कभी सुनाई नहीं दी उसकी दहाड़। शायद अपने चेहरे को ढूंढता हुआ वह चौथा शेर मोह भंग का शिकार होकर चल दिया होगा फिर से जंगल की ओर, जहां रहने के कायदे भूल जाने की वजह से वह गिरा होगा किसी छुपे हुए गड्ढे में और ले आया गया होगा चिड़ियाघर के पिंजरे में, जहां अब वह अपनी भयानक बेचैनी और ऊब में चक्कर काटता रहता है और लोग उस पर हंसते हुए कंकर और मूंगफली के छिलके फेंकते रहते हैं।
क्या बात है, सुंदर,
वह अपनी पनीली, उदास और धुंधली आंखों से जनगण के इस विचित्र मन को देखता रहता है। रात में उसके रोने डुकरने की आवाज़ आती है।
सत्य सर, बहुत सुंदर,
मुमकिन यह भी है कि एक ऐसे समय में जब सियारों और गीदड़ों के नक्कार खाने में खुद शेर की आवाज़ एक तूती की हैसियत रखती हो, वह चौथा शेर अपने शेर होने की निरर्थकता पहचान गया हो और अपने तीनों सजावटी भाइयों की बनिस्बत उसने यही बेहतर समझा हो कि सिर्फ एक मुहर, एक चिन्ह, एक प्रतीक नुमा मौजूदगी में गुमशुदा रहते चले आने की बजाय त्याग देना ही उचित है। यह राजसी किंतु कागजी वैभव। और फिर बुद्ध की तरह चल दिया हो दुख के कारणों की तलाश में, बैठा रहा हो किसी अनाम बोधि वृक्ष के नीचे, अपनी नख दंत विहीन कातर गरिमा में वह करुण अशेर सा शेर, जिसने जानी हो धीरे धीरे अपने दुख की पहली और अंतिम वजह शेर होना और रह न पाना।
आह, बहुत सुंदर, इस पर तो जोरदार तालियां होनी चाहिए, बहुत ही खूबसूरत।
चूंकि प्रेम आ, की बात शुरू हो गई है और युद्ध के विरुद्ध प्रेम से बढ़ के और कुछ भी नहीं होता। अगर आपको युद्ध का विरोध करना है तो वो सिर्फ और सिर्फ प्रेम से ही संभव है। लेकिन प्रेम भी उतना आसान नहीं है, प्रेम भी उतना सरल नहीं है, प्रेम पर भी बहुत खतरे हैं। एक कविता है, डरते डरते। प्रेम के लिए जगह जरा कम है, डर के लिए थोड़ी ज्यादा।
बढ़िया, बहुत अच्छा।
प्रेम के लिए जगह जरा कम है, डर के लिए थोड़ी ज्यादा। डरते डरते हमने प्रेम किया, अक्सर इतना डरकर कि उसे बताने और जताने में भी डरते रहे। डरते डरते हमने प्रेम किया, अक्सर इतना डरकर कि हम उसे बताने और जताने में भी डरते रहे। अंत में हमारे पास प्रेम नहीं, डर रहा। अंत में हमने इस डर से ही प्रेम किया, अंत में हम प्रेम से ही डरने लगे। एक कविता है, आज शनिवार है तो मैं एक शनिवार की कविता आपको सुनाता हूँ। इस शीर, इसका शीर्षक है बेटिकट। शाम से ही खुमारी में आ जाता है शनिवार।
शाम से ही खुमारी में आ जाता है शनिवार, बेवजह मुस्कुराता हुआ। मन कुछ हल्का रहता है, कुछ खुला खुला सा। ऐसा लगता है बर्बाद करने को पूरी ज़िंदगी पड़ी है। शनिवार की रात एक बेफिक्र रात है। इसके अगले सिरे पर कर्कश अलार्म की निर्मम झिझोड़ नहीं है। खिड़की से धूप जब चेहरे तक चली आएगी, घड़ी को धता बताते हुए तुम चादर चेहरे पर खींच लोगे। रविवार दिनचर्या से बगावत का संकल्प है और कोई तुम्हें इससे डिगा नहीं सकता। यह तुम मन ही मन दोहराते रहते हो कि दोपहर झुक आती है और रविवार के बदन में फैलने लगता है सोमवार का जहर। तुम अनमने हो जाते हो, दिन अभी बाकी है, पर उस पर आने वाले दिनों के दुस्वप्न चमगादड़ों की तरह मंडरा रहे हैं। तुम्हारे रविवार की जेब कट गई है और तुम्हें आने वाले सप्ताह में बेटिकट लौटना है। एक अंतिम कविता मैं ज़रूर सुनाऊंगा, क्योंकि बात प्रेम से चली तो मैं प्रेम की ही कविता सुना रहा हूं, लेकिन ये दरअसल ब्रेकअप की कविता है,
ब्रेकअप भी प्रेम का हिस्सा ही है।
क्योंकि वो आजकल अनिवार्य हिस्सा है प्रेम का। तो ब्रेकअप को कैसे लिया जाए ये मेरे युवा दोस्त अच्छी तरह से सम, समझ सकें, इसके लिए ये कविता है। जाने दो।
अच्छी कविता है।
क्या शीर्षक है इसका? जाने दो। जो जा रहा है उसे जाने दो। जो जा रहा है उसे जाने दो। अगर उसे रोकोगे तो शायद वह रुक भी जाए, पर रुक जाना रह जाना नहीं है। पर रुक जाना रह जाना नहीं है।
रह जाना नहीं है, क्या बात है।
उसे जाने दो जो जा रहा है, उसे जाने दो जो जा रहा है। अपने मन में वो पहले ही जा चुका है और अब सिर्फ दरवाजे से बाहर जा रहा है।
आहा, बहुत सुंदर, जोरदार तालियां हो जानी चाहिए, बहुत बहुत ही सुंदर। और अब आप तालियां बजाएं बोधिसत्व जी के लिए। बोधिसत्व उर्फ अखिलेश कुमार मिश्र, भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार से सम्मानित। आपकी प्रारंभिक शिक्षा गांव में ही हुई है। पाठशाला में आपने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य में स्नातकोत्तर किया। वहीं से तार सप्तक के कवियों के काव्य सिद्धांत पर पीएचडी की उपाधि ली। आप यूजीसी के रिसर्च फेलो रहे हैं। आपकी प्रकाशित कृतियों में सिर्फ कवि नहीं, हम जो नदियों का संगम है, दुखतंत्र है। तो जोरदार तालियों से उनका स्वागत। और आपसे सर प्रश्न ये कि कवियों को युद्ध के विरुद्ध सभी ने यहाँ पर कहा, लेकिन युद्ध का और उसमें जो योद्धा लड़ रहे होते हैं, कवियों ने उनका बड़ा महिमा मंडन किया है, तो उसको आप किस रूप में देखते हैं कि वो एक बड़ा ही अच्छा योद्धा है, वो बड़ा अच्छा लड़ता है, कैसे वो कत्लेआम करता है, तो उसको आप किस रूप में देखते हैं युद्ध में?
आपका प्रश्न बहुत अच्छा है, मैं सबको नमस्ते करता हूँ और मैं चाहूँगा कि आपने जो पूछा है उसका भी कुछ उत्तर दे पाऊँ और कुछ अपनी बातें भी कह पाऊँ। मेरा ये मानना है कि युद्ध के विरुद्ध कुछ भी नहीं होता अगर युद्ध नहीं होता। आप किसी भी युद्ध को शांति से नहीं जीत सकते। आपको मैं उदाहरण से अगर समझाऊं तो पांडव जब तक युद्ध में नहीं गए थे वो युद्ध के विरुद्ध थे, लेकिन उनके साथ हो क्या रहा था? भीम को दुर्योधन ने विष दिया, कुंती ने कहा बेटा बोलो मत, बात खुलेगी तो और सताएंगे, तो पांडव चुप रहे। थोड़े और बड़े हुए तो उनको लाक्षागृह में भेजा गया, वहाँ पर जला के मारने की कोशिश हुई। वो युद्ध के विरुद्ध थे, क्योंकि वो लड़ना नहीं चाह रहे थे, इसलिए बिना लड़े मारे जा रहे थे। अगर वो पहले लड़ लेते तो जो 18 दिनों का कुरुक्षेत्र बहुत सालों बाद हुआ, वो बहुत पहले होता। मैं बार-बार इस बात को कहना चाहूँगा या कहूँगा कि हम सभी जो आप सामने बैठे हैं, जो हम मंच पे बैठे हैं, हम सब एक युद्ध का हिस्सा हैं, एक युद्ध में शामिल हैं हम, हम युद्ध के भागीदार हैं। और कोई भी युद्ध ज़रूरी नहीं कि हथियार के साथ लड़ा जाए। किसी भी युद्ध में आवश्यक नहीं कि अस्त्र उठ रहा हो। अगर मैं एक सरल उदाहरण दूं, बहुत आप लोग ज़्यादा समझदार पीढ़ी के लोग हैं, तो जो पापा शब्द है वो पिता के विरुद्ध एक युद्ध है, पिता शब्द के विरुद्ध। माता शब्द के विरुद्ध मम्मी और मॉम जो है एक युद्ध है। आप एक छुपी हुई आंतरिक लड़ाई लड़ रहे होते हैं और आपको पता नहीं होता। हमारे मुंबई का जो बड़ा पाव है, पिज्ज़ा उसके खिलाफ और बर्गर उसके खिलाफ एक युद्ध है।
सुंदर बात।
आप उसको कैसे रिसीव करते हैं आपके ऊपर है। यही नहीं, मैं, मैं कविताएं शायद एक आध कम पढ़ूंगा, मुझे वो कर देना। आ, अगर द्रौपदी दांव पे लगाई जा रही है, उसे पता भी नहीं को दांव पे लग रही है। जब प्रतिकामी उसे बुलाने जाता है तो पता चलता है कि वो हारी जा चुकी है, उसे पता नहीं कि वो दांव पे लग चुकी है, वो किसी और की हो चुकी है, वो अभी दासी है महारानी के कपड़े में। दुशासन उसे घसीट के ले आता है, उसे पता नहीं है कि वो युद्ध के बाहर है या युद्ध के भीतर है। वो उस राज्यसभा में नग्न किए जाने के लिए अभिशप्त है, उसके पति सामने बैठे हुए हैं और वो युद्ध में शामिल है या नहीं उसे नहीं पता है। मेरा मानना है कि वो युद्ध के भीतर है, लड़ाई नहीं हो रही है इसलिए शांति है या इसलिए स्थितियां आगे जा रही हैं। तो यदि मित्रों किसी को भ्रम हो, किसी को भी, कि युद्ध का प्रतिलोम जो है वो शांति है, तो बिना लड़े शांति नहीं है, क्योंकि युद्ध में दल होते हैं और दल का काम है दलन करना। आप लोग अरहर की दाल खाते होंगे, वो चकरी में दली जाती है, जिसको हम बोलते हैं दर रहे हैं, और दर के आप क्या करते हैं, छिलके उतारते हैं। आप जिसको दलते हैं, जिसको दलित बनाते हैं, उसका आप छिलका उतारते हैं, उसका मान भंग करते हैं, उसको गुलाम बनाते हैं। और दुनिया का कोई छोटा युद्ध हो या बड़ा युद्ध हो, वो यही काम करता है, पराजितों को दलित बनाना, उनको उस स्थान पर पहुंचाना जहां पर वो हैं। एक दो अगर नज़दीक के उदाहरण मैं दूं, एक आदमी अपने सहन पे बैठा है मध्य प्रदेश में कहीं, एक दूसरा जो थोड़ा ताकतवर आदमी है, उसी में थोड़ा सा ताकतवर है, वो उसके ऊपर पेशाब करता है। ये थोड़ा सांस्कृतिक शब्द है, लेकिन बिना बोले काम नहीं चलेगा। क्या लड़ाई होगी उस स्वायत्त आदमी से जो भारत की पचहत्तर साल की आज़ादी में बैठा हुआ है, और वो आदमी जो उसके ऊपर ऐसा कुछ कर रहा है, क्या ये दोनों एक युद्ध में शामिल नहीं है? हम किसी भी भ्रम में रहें, हम किसी भी अवचेतन में इस स्थिति में रहें कि नहीं नहीं ये तो आपसदारी का मामला है, नहीं बंधुओं, ये आपसदारी का मामला नहीं है, ये एक अघोषित युद्ध है जिसमें आप लगातार लड़ रहे हैं, आपको आगे लड़ना पड़ेगा। अगर एक दूसरे उदाहरण से मैं बोलूं कि किसान राजधानी आना चाहते हैं, उनके रास्ते में कीलें गड़ी हैं, आपको क्या लगता है कि लोकतांत्रिक लड़ाई है? और अगर ये लोकतांत्रिक लड़ाई है तो ये लोकतंत्र में एक युद्ध है। उनको राजधानी आने देना या राजधानी ना आने देना, वो कीलें सिर्फ रास्ते पे नहीं गड़ी हैं, वो अधिकारों के युद्ध क्षेत्र में गड़ी हैं। जो गाड़ पा रहा है वो छाती पे ठोक दे रहा है, जो नहीं गाड़ पा रहा है वो बोला भैया मुझे शांति में बड़ा यकीन है। एक्चुअली शांति उनका नारा है जिनको युद्ध नहीं प्यारा है। जो अधिकार के लिए लड़ेंगे उनको लड़ना ही पड़ेगा। आप किसी जगह लड़ो, कैसे भी लड़ो। इसको मैं हज़ार उदाहरणों से बता सकता हूँ कि युद्ध का निदान केवल युद्ध है। एक उदाहरण बहुत छोटा सा दूंगा। आप लोग बलराम को जानते होंगे। जो युद्ध में शामिल नहीं होते वे अपने युग के बलराम होते हैं, लेकिन युद्ध होता रहता है। और युद्ध के बड़े आयोजकों में वो आदमी है या वो कृष्ण है, श्री कृष्ण है, जो जरासंध के खिलाफ सत्रह बार युद्ध छोड़ चुके हैं, जिनका नाम ही रणछोड़ है। जो उनका भागना है वो भागना नहीं है, युद्ध का मैदान बदलना है, क्योंकि कुछ सालों बाद जरासंध को उसके राज्य में जाकर उसके अखाड़े में उन्होंने भीम से फड़वा दिया। तो बलराम युद्ध टाल करके युद्ध नहीं निपटा पाए, कृष्ण ने युद्ध टाला और उस आदमी को निपटाया जिससे लोग लड़ना नहीं चाहते थे। मेरा मानना है कि आप जितना जल्दी अपना युद्ध तय कर लेंगे उतना अच्छा रहेगा। आप युद्ध नहीं करें तो वैसे भी कविता में नौ रस हैं, जिसमें शांत रस भी है और श्रृंगार से लेके शांत तक की यात्रा है। उसमें युद्ध के लिए भी एक रस है, वीर रस। कविता केवल सौंदर्य, प्रेम और श्रृंगार की ही कविता नहीं है, कविता युद्ध की भी है। कविता वात्सल्य पे आके समाप्त होता है, दसवां रस जोड़ लिया गया है उसमें। तो मैं ये निवेदन करूंगा आपसे कि युद्ध के विरुद्ध होना अपने युग का बलराम होना है और युद्ध के पक्ष में होना अपने युग का कृष्ण होना है। आ, आप युद्ध के विरुद्ध हैं तो आप बलराम हैं, आप युद्ध में शामिल हैं तो आप कृष्ण हैं। आप तय करिए कि आपको लड़ना है या तमाशाई होना है। हालांकि दुर्योग ये है कि उस बलराम को भी आखिरी दिन के युद्ध का भागीदार होना पड़ा, भीम के अगेंस्ट उनको दुर्योधन का रेफरी होना पड़ा और अंत तक जाते जाते वो भीम को श्राप दे करके गए हैं कि मैं तुम्हें अपयश का श्राप देता हूँ, जब भी तुम्हारी वीरता याद की जाएगी तुम्हारे माथे पर ये बिलो the belt वार करना याद किया जाएगा। हालांकि मैंने पिछले दिनों एक कविता लिखी है कि अगर आप दुष्ट और वचन तोड़ने वाले दुर्योधन से लड़ रहे हैं तो आपको नियम तोड़ना पड़ेगा, उसका निदान कमर के नीचे बिना आक्रमण किए नहीं होगा, उसे फाउल खेल के ही हराना पड़ेगा।
अगर आप ये चाहते हैं कि नैतिकता से लड़ते हुए आप दुर्योधन को हरा लें तो ये संभव नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि नैतिक रह करके आप रावण को मार लें तो संभव नहीं है। आपको विभीषण से भी मित्रता करनी पड़ेगी, हनुमान को भी अपने पक्ष में खड़ा करना पड़ेगा और ये पता करना पड़ेगा कि नाभि अमृत में है, नाभि में अमृत है या किसी और तरीके से मरेगा। आपको उसका निदान करना पड़ेगा, इसलिए आप युद्ध के विरुद्ध नहीं हो सकते। मैं एक आध छोटी कविताएँ पढ़ता हूँ। मेरा ख्याल है मैंने अपना टाइम ले लिया है और पंद्रह सोलह ही मिनट बाकी हैं, तो मैं छोटी-छोटी एक दो कविताएँ पढ़ता हूँ। एक कविता है मेरी, सुख सूचक शिलालेख। सुख सूचक शिलालेख, यह शिलालेख ये बताता है कि सब ठीक है, सब बढ़िया है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो सुनिए। राज्य द्वारा सूचित है कि प्रजा हर प्रकार से सुखी है। सूचित है कि सुखी प्रजा के पास वह सब कुछ है जितना और जो जो राजा के पास है, मंत्री के पास है, अफसर के पास है, संतरी के पास है। सूचित है कि अब सर्वत्र सत्य का शासन है, सत्य का ही बोलबाला है। सूचित है कि राज्य में कोई निर्धन नहीं है, राज्य में कोई शोक नहीं है, राज्य में कहीं अंधकार नहीं है। सूचित है कि पूरे राज्य में जो दुखी हैं वे राज्यद्रोही हैं, वे सत्ता के शत्रु हैं, बेधर्मी हैं, वे झूठे हैं। सूचित है कि राज्य में दुख का समूल नाश कर दिया गया है, अब केवल जय जयकार बचा है। सूचित है कि धिक्कार पूरे राज्य में अब व्यभिचार है, एक दंडनीय अपराध है क्षोभ और दुख। सरकार के सेवकों को दिया जाता है यह अधिकार कि राज्य में जो भी दिखाए दुख उसे सेवक समझाएँ कि अलग नहीं होता सुख से दुख। सूचित है कि प्रजा के दुख से दुखी रहते हैं राजन। सूचित है कि प्रजा के दुख से दुखी रहते हैं राजन, जो राजा को सुख देने के लिए, तो राजा को सुख देने के लिए प्रजा भूल जाए अपने सब दुख। सूचित है दुख और दुखी प्रजा के लिए राज्य में कोई स्थान नहीं है, किसी दुखी की सहायता भी अब राज्यद्रोह है। सूचित है कि अब न रोग है, न शोक है, न व्यथा है, ऐसी ही उत्तम बेजोड़ व्यवस्था है। सूचित है शिलालेख और उसकी सूचनाओं पर अविश्वास और जो आश्चर्य प्रकट करेगा, किसी भी तरह क्षति पहुंचाएगा, वह भी राज्यद्रोही कहलाएगा, सूचित है। एक छोटी कविता और पढ़ दूं या न पढ़ूं? एक कहानी से आप लोग परिचित होंगे कि एक हाथी था गज, उसे एक घड़ियाल ने पानी पीते समय पानी में घसीटना शुरू किया। उसने विष्णु को पुकारा और विष्णु जैसे थे वैसे उठ के चले आए उसे बचाने के लिए। आप लोग युवा हैं तो आपको सुनाना मुझे लगता है कि अच्छा रहेगा। बड़ी छोटी सी कविता है और मेरे पहले ही राजीव जी वहाँ जाके खड़े हो गए तो बड़ा अजीब लगता है। हाँ, लेकिन पढ़ता हूँ सर, आप थोड़ा देर इनके वाले में खड़े रहे, मेरे में भी खड़े रहना।
हाँ जी, नहीं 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 नहीं, आप बिल्कुल पढ़िए सर, मैं सुन रहा हूँ यहाँ से। जी,
काहे के विष्णु, सोचिए जब हाथी को मगरमच्छ ने पानी में घटी घसीटना शुरू किया, सोचिए जब हाथी को मगरमच्छ ने पानी में घसीटना शुरू किया, तब करुण पुकार सुनकर भी विष्णु कपड़े बदलने लगते। सोचिए, सोचिए जब हाथी को मगरमच्छ ने पानी में घसीटना शुरू किया, तब करुण पुकार सुनकर भी विष्णु कपड़े बदलने लगते। गज डूबता रहता, ग्राह उसे मार डालता और विष्णु सजते संवरते रहते, तो कौन मानता उनको देवता। सहायता की करुण पुकार पर नंगे पैर असज्ज, सहायता की करुण पुकार पर नंगे पैर असज्ज भागना ही उन विष्णु को व्यापक विष्णु बनाता है। अन्यथा देवता हो राजा मित्र संबंधी, अन्यथा देवता हो राजा या मित्र संबंधी, संकट और दुख बीत जाने पर सहायता के लिए आना किसे सुहाता है, सोचिए।
बहुत सुंदर।
धन्यवाद आज तक, धन्यवाद भाई राजीव जी, आप सबका शुक्रिया।
तो जोरदार तालियां हो जाएं। और अब आप स्वागत करें विवेक चतुर्वेदी जी का, जिनकी कविताएं समाज, मानवता और जीवन के विविध पहलुओं का गहन चित्रण करती हैं और आपकी रचनाओं में भावनाओं की सजीवता और भाषा की सरलता का अनूठा मेल देखने को मिलता है। आपकी प्रकाशित कविता संग्रह स्त्रियां घर लौटती हैं काफ़ी चर्चित रही। आपकी कविताओं के अनुवाद कई भारतीय भाषाओं में हो चुके हैं। आपकी कविता में मानवीय संवेदनाओं के साथ-साथ सामाजिक प्रश्नों पर भी गहरी दृष्टि देखने को मिलती है। आपके उत्कृष्ट साहित्यिक योगदान के लिए आपको स्पंदन सम्मान की घोषणा की गई, जिसने हिंदी कविता के क्षेत्र में आपकी विशेष पहचान को और मजबूत किया है। और आज के जो आज का युद्ध है, उस पर आपकी एक, एक कवि के रूप में आपकी क्या दृष्टि, आप कैसे उसे देखते हैं, वो भी आप बताएं।
हेलो। परसाई कवि मलय और ज्ञानरंजन के शहर जबलपुर से आया हूँ और दिल्ली आपको सलाम करता हूँ। इसलिए नहीं कि यहाँ प्रधानमंत्री रहते हैं, बल्कि इसलिए कि यहाँ आप रहते हैं। एक बार जोरदार तालियां अपनी उपस्थिति के लिए, क्योंकि इस मसरूफियत भरी ज़िंदगी में वही लोग होंगे जो जंग के ख़िलाफ़ होंगे और कविता सुनने यहाँ सुबह आएंगे, तो वो आप सब ज़रूरी लोग हैं दुनिया के लिए।
क्या बात है,
युद्ध पर एक मेरी पूरी कविता है जिसको संजीव पालीवाल सर ने पढ़ा भी है साहित्य तक पर, लेकिन वो बड़ी कविता है, बाद में समय होगा तो सुनाऊंगा। अभी बहुत सी बातें जो युद्ध पर कही जा सकती हैं, युद्ध के खिलाफ, युद्ध होने की ज़रूरत पर बोधि सर ने कहा, वो सारी बातें हो गई हैं। मैं कविता की भाषा जानता हूँ, कविता में ही आपसे बात करूँगा। पहली कविता जिससे बात शुरू कर रहा हूँ उसका शीर्षक है दुनिया के लिए ज़रूरी है। बहुत सी खूबसूरत बातें मिटती जा रही हैं दुनिया से, बहुत सी खूबसूरत बातें मिटती जा रही हैं दुनिया से, जैसे गौरैया, जैसे कुनकुनी धूप, जैसे बचपन, जैसे तारे और जैसे एक आदमी जो केवल आदमियत की जायदाद के साथ जिंदा हो।
क्या बात है, बहुत सुंदर, सुंदर।
बहुत सी खूबसूरत बातें मिटती जा रही हैं दुनिया से, जैसे गौरैया, जैसे कुनकुनी धूप, जैसे बचपन, जैसे तारे और जैसे एक आदमी जो केवल आदमियत की जायदाद के साथ जिंदा हो। और कुछ गैर जरूरी लोग न्योत लिए गए हैं जीवन के जौनार में, जो बिछ गई पंगतों को कुचलते, भूख भूख चीखते पूरी धरती को जीम रहे हैं। और कुछ गैर जरूरी लोग न्योत लिए गए हैं जीवन के जौनार में, जो बिछ गई पंगतों को कुचलते, भूख भूख चीखते पूरी धरती को जीम रहे हैं। सुनो, दुनिया के लिए जरूरी नहीं है मिसाइल, सुनो, दुनिया के लिए जरूरी नहीं है मिसाइल, जरूरी नहीं है अंतरिक्ष की खूंटी पर अपने अहम को टांगने भेजे गए उपग्रह, जरूरी नहीं है दानवों सी चीखती मशीनें। हाँ, क्यों जरूरी है मंगल पर पानी की खोज, क्यों जरूरी है मंगल पर पानी की खोज? जरूरी है तो आदमी नंगा और आदिम, जरूरी है तो आदमी नंगा और आदिम, हाड़ मांस का, योग वियोग का, शोक अशोक का एक निरा आदमी जो धरती के नक्शे से गायब होता जा रहा है। उसकी जगह उपज आई है बहुत सी दूसरी प्रजातियां उसके जैसी, पर उनमें आदमी के बीज तो बिल्कुल नहीं है। उसकी जगह उपज आई हैं बहुत सी दूसरी प्रजातियां उसके जैसी, पर उनमें आदमी के बीज तो बिल्कुल नहीं हैं। इस दुनिया के लिए जरूरी हैं पानी, पहाड़ और जंगल, इस दुनिया के लिए जरूरी हैं पानी, पहाड़ और जंगल, जरूरी है हवा और उसमें नमी, कुनकुनी धूप, बचपन और तारे बहुत सारे। शुक्रिया।
दूसरी कविता एक प्रेम कविता है। ये बात भी कही जा चुकी है कि प्रेम ही है जो जंग के खिलाफ खड़ा हो सकता है। और ये प्रेम कविता है, लेकिन कहने का रास्ता ताले और चाबी से होकर आप तक आता है। शीर्षक है ताले रास्ता देखते हैं। चाबियों को याद करते हैं ताले दरवाजों पर लटके हुए। चाबियों को याद करते हैं ताले दरवाजों पर लटके हुए। चाबियाँ घूम आती हैं मोहल्ला, शहर या पूरा देश। बीतता है दिन, हफ्ता, महीना या बरस और ताले रास्ता देखते हैं। कभी नहीं भी लौट पाती कोई चाबी, कभी नहीं भी लौट पाती कोई चाबी, वो जेब या बटुए के चोर रास्तों से निकल भागती है, रास्ते में गिर धूल में खो जाती है या बस जाती है अनजान जगहों पर। तब कोई दूसरी चाबी भेजी जाती है ताले के पास उसी रूप की, पर ताले अपनी चाबी की अस्थि को पहचानते हैं, वो दूसरी चाबी से नहीं खुलते। तब कोई दूसरी चाबी भेजी जाती है ताले के पास उसी रूप की, पर ताले अपनी चाबी की अस्थि को पहचानते हैं, वो दूसरी चाबी से नहीं खुलते। ताले धमकाए जाते हैं, झिझोड़े जाते हैं, हुमसाए जाते हैं औजारों से, वे मंजूर करते हैं मार खाना, दरकना, फिर टूट जाना, पर दूसरी चाबी से नहीं खुलते। लटके हुए तालों को कभी बीत जाते हैं बरसों बरस, लटके हुए तालों को कभी बीत जाते हैं बरसों बरस, वे पथरा जाते हैं। जब उनकी चाबी आती है लौटकर पहचान जाते हैं वे, खुलने के लिए भीतर से कसमसाते हैं पर नहीं खुल पाते। फिर भीगते हैं कुछ देर स्नेह की बूंदों में और सहसा खुलते जाते हैं उनके भीतरी किवाड़, चाबी रेंगती है उनकी देह में और ताले खिलखिला उठते हैं। ताले चाबियों के साथ रहना चाहते हैं, ताले चाबियों के साथ रहना चाहते हैं। वो हाथों से दरवाजे की कुंडी पकड़ लटके नहीं रहना चाहते, वे अकेलेपन और ऊब की दुनिया के बाहर खुलना चाहते हैं। चाबियों को याद करते हैं ताले, वो रास्ता देखते हैं। अब जो कविता मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो कविता भी युद्ध के खिलाफ है, क्योंकि वो स्त्रियों की कविता है। और मुझे लगता है कि युद्ध जो हमारे हमारे साथ शामिल हुआ है हमारे जीवन में, वो हमारी पितृसत्तात्मक या पुरुष सत्तात्मक व्यवस्था के कारण ही। यदि स्त्रियों के हाथ इस दुनिया की बागडोर शुरू से होती तो जंग और युद्ध कहीं ना होता, कभी ना होता। मैं आपके साथ साझा करता हूँ। इसका शीर्षक है स्त्रियां घर लौटती हैं, जो कि मेरे कविता संग्रह का भी शीर्षक है। और ये उन तमाम स्त्रियों की कविता है जो आज के समय में अपने देहरी को छोड़कर घर से बाहर जाती हैं और शाम को अपने काम से वापस लौटती हैं, दफ्तरों से, कारखानों से, स्कूलों, कॉलेजों और तमाम उन जगहों पर जहां आज स्त्री का जाना है।
स्त्रियाँ घर लौटती हैं, स्त्रियाँ घर लौटती हैं पश्चिम के आकाश में आकुल वेग से उड़ती हुई काली चिड़ियों की पांत की तरह। स्त्रियाँ घर लौटती हैं पश्चिम के आकाश में आकुल वेग से उड़ती हुई काली चिड़ियों की पांत की तरह। स्त्रियों का घर लौटना पुरुषों का घर लौटना नहीं है। स्त्रियों का घर लौटना पुरुषों का घर लौटना नहीं है। पुरुष लौटते हैं बैठक में, फिर गुसल खाने में, फिर नींद के कमरे में। स्त्री एक साथ पूरे घर में लौटती है, वो एक साथ आँगन से चौके तक लौट आती।
बहुत सुंदर।
स्त्रियों का घर लौटना पुरुषों का घर लौटना नहीं है। पुरुष लौटते हैं बैठक में, फिर गुसल खाने में, फिर नींद के कमरे में। स्त्री एक साथ पूरे घर में लौटती है, वो एक साथ आँगन से चौके तक लौट आती। स्त्री बच्चे की भूख में रोटी बनकर लौटती। स्त्री बच्चे की भूख में रोटी बनकर लौटती है। स्त्री लौटती है दाल भात में, टूटी खाट में, जतन से लगाई मसहरी में, वो आँगन की तुलसी और कनेर में लौट आती। स्त्री है जो प्रायः स्त्री की तरह नहीं लौटती, पत्नी, बहन, माँ या बेटी की तरह लौटती है। स्त्री है जो बस रात की नींद में नहीं लौट सकती, उसे सुबह की चिंताओं में भी लौटना होता है। स्त्री है जो बस रात की नींद में नहीं लौट सकती, उसे सुबह की चिंताओं में भी लौटना होता है। स्त्री चिड़िया सी लौटती है और थोड़ी मिट्टी रोज भर लाती है पंजों में, छोड़ देती है आँगन में। घर भी एक बच्चा है स्त्री के लिए जो रोज थोड़ा और बड़ा होता है।
क्या बात, बहुत
और स्त्री के लौटने का वैभव देखिए, लौटती है स्त्री तो घास आँगन की हो जाती है थोड़ी और हरी, लौटती है स्त्री तो घास आँगन की हो जाती है थोड़ी और हरी, कबेलू छप्पर के हो जाते हैं जरा और लाल। लौटती है स्त्री तो घास आँगन की हो जाती है थोड़ी और हरी, कबेलू छप्पर के हो जाते हैं जरा और लाल। दरअसल एक स्त्री का घर लौटना, दरअसल एक स्त्री का घर लौटना महज स्त्री का घर लौटना नहीं है। दरअसल एक स्त्री का घर लौटना महज स्त्री का घर लौटना नहीं है, धरती का अपनी धुरी पर लौटना है। शुक्रिया। एक कविता युद्ध पर है, बेशक।
बिल्कुल पढ़ा, बिल्कुल समय है सर।
अंतिम कविता संयोग से ये युद्ध पर ही है, दुर्योग से मैं कहूँगा, ना युद्ध होते ना हम उस पर कविता लिखते। ये कविता ये कहती है कि युद्ध दरअसल किसी तानाशाह के दिमाग में जन्म नहीं लेते और हम और आपके दिमागों में जन्म लेते हैं, और तानाशाह उस अभिव्यक्ति का एक, एक बड़ा कारक बनता है, लेकिन दरअसल उसको हमारा अवचेतन युद्ध की ओर प्रेरित करता है। कविता का शीर्षक है युद्ध। अल सुबह एक तानाशाह ने घोषणा की युद्ध होगा, और जरा देर में ही दूसरे तानाशाह ने, यह पूरी यात्रा है एक युद्ध की, कैसे युद्ध रचा जाता है। अल सुबह एक तानाशाह ने घोषणा की युद्ध होगा, और जरा देर में ही दूसरे तानाशाह ने, अभी दोनों ने अपनी गर्वित भंगिमाएँ उतार कर तह भी ना की थीं, कि हथियारों के कारोबारी मुल्कों की जर खरीद युद्ध खोज एजेंसियाँ ट्वीट करने लगीं, युद्ध होगा, युद्ध होगा। खबरों के इलाके में गुम हुए क्वात्रोची और खगोशी फिर सतह पर आ गए। पौ फट भी ना पाई थी कि टीआरपी के दंश से पीड़ित अपाहिज और कोढ़ी मीडिया रोगशैया से उठ खड़ा हो चीखने लगा, यहाँ उत्सव की तरह सजाया गया युद्ध। फौज के पुराने जनरल, पार्टियों के प्रवक्ता मुंह धोए बिना स्टूडियो की ओर भागे। राष्ट्रवादी तिलक और जालीदार टोपियां हुंकारने लगीं। जुगलबंदी में मौका परस्त और कुटिल राजनीतिज्ञ मैदान में आ खड़े हुए। युद्ध दिमागों में फैलता गया। शहरों में दफ्तर खुले तो मरघिल्ले बाबू अलसाई फाइलें छोड़ चाय की चीकट दुकानों में जमा हो गए और सिर हिला हिलाकर तस्दीक की, युद्ध होगा। दोपहर के पहले ही अखबारों के संपादक भागते हुए दफ्तर पहुंचे और अखबारी कागजों पर स्याही की जगह खून उड़ेल दिया। उन्होंने मिलों से छटनी की, मरते बच्चों की, महंगी प्याज की, बैंकों से हड़पे कर्ज की, रुपए की कमजोरी की और सरकार के फर-, फर्ज की खबरें तुरंत गुड़ी कर फेंक दी। ठंडी औरत की तरह लेटा हुआ बाजार अंगड़ाई लेकर उठ खड़ा हुआ। अनाज से लेकर शराब तक के व्यापारी चहक उठे, भरे जाने लगे गोदाम। इस बीच दोनों देशों में पसरी आम चर्चाओं में महंगाई का रोना मिट गया। जुलूस सड़क तक आते आते ठिठक गए। भ्रष्टाचार पर पेट दर्द कम हुआ। प्रतिरोध की कविताएं आधी लिखी रह गईं। सभी असंतोष स्थगित हो गए। दोपहर खाने की छुट्टी में स्कूल के लड़कों को मालूम हुआ युद्ध होगा। वे खेल के मैदानों में ही दो देशों में बट गए। माँ बहन होने लगी। शाम से पहले मिट्टी में ढके सूखे मेंढकों जैसे युद्ध विश्लेषक संभावना के छींटे पड़ते ही जीवित हो बताने लगे कि कितने दिनों में फौज लाहौर या दिल्ली में होगी। शाम ताड़ी खाने में लाल और सफ़ेद की तेज महक के बीच एक ताड़ीबाज रोया, युद्ध होगा। सड़कों पर निरुद्देश्य फिरती रेशमी जुल्फों वाली लड़कियां और उनसे चिपके अधगंजी हेयरकट वाले चॉकलेटी लड़कों की बातों में nation pride, war, border, missile जैसे शब्द चुंगम की तरह चुभलाए जाने लगे। मंदिरों और मस्जिदों में आरती और अजान के स्वरों से नाजुक चिड़ियाएं उड़ गईं। राम और खुदा भी एक दूसरे की ओर पीट करके खड़े हो गए। अल्लाह अकबर और सीताराम की गूंज खोती गई। चीर देंगे, चाक कर देंगे मंत्र और इबादत जैसे दोहराया जाने लगा। रात हुई तो शीघ्र स्खलन से पीड़ित पुरुष, कामेच्छा की कमी से ग्रस्त स्त्रियां, थके हुए कामगार, दिन भर चूसे गए दफ्तरी, बेरोजगार लौंडे, बिन ब्याही लड़कियां, होमवर्क चोर बच्चे, सबकी आंखें टेलीविजन देख चमक उठी। वे उत्तेजना से चिल्लाए, युद्ध होगा, युद्ध होगा। देर रात तक अनसुनी करते रहे। कवियों और कलावंतों ने भी आखिरश कलमें और कूचियां फेंक दी।
देर रात तक अनसुनी करते रहे कवियों और कलावंतों ने भी आखिरश कलमें और कूचियां फेंक दी, दाढ़ी खुजा वे बुदबुदा उठे, युद्ध होगा। उनका अस्फुट स्वर सुन जो सूरज जो सुबह निकलने को घर से चल पड़ा था, राह में ही रुक गया। रात गहराती ही गई। उस बहुत काली रात में दोनों तानाशाह फिर राष्ट्र के नाम संदेशों में प्रकट हुए और अब पहले से भी अधिक गर्वित भंगिमाओं और प्रभुता संपन्न मुद्राओं में कह सके, चाहता है देश युद्ध होगा, युद्ध होगा। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
हमारे सभी मेहमानों का एक बार फिर से आप उनके लिए तालियां बजाएं। बहुत शुक्रिया साहित्य आज तक के इस मंच की शोभा बढ़ाने के लिए।